आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello students, यहाँ क्वेश्चन गिवन है। क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि एक मास आपका दो केजी का सस्पेंड किया गया है एक स्ट्रिंग से, जिसका स्ट्रिंग का मास छह केजी दे रखा है और जो ऑब्जेक्ट जो सस्पेंड किया गया उसका मास दो केजी है और एक वेव जिसका वेवलेंथ का वैल्यू सिक्स सेंटीमीटर है, इसको प्रोड्यूस किया गया है बॉटम ऑफ अ स्ट्रिंग से, ठीक है, सबसे निचले वाले पोर्शन के स्ट्रिंग से वहां से प्रोड्यूस किया गया है। तो बोला जा रहा है कि वेवलेंथ बताइए वेव का, जब वो वेव आपका टॉप एंड ऑफ स्ट्रिंग पे पहुंच जाएगा तो। तो सबसे पहले अगर इसका मैं डायग्राम अगर आपको मैं बना दूं तो जस्ट लाइक आपका क्या है कि ये वाला पोर्शन समझिए कि आपका, अ, सीलिंग वाला पोर्शन है और यहाँ से आपका क्या है कि एक स्ट्रिंग लटका हुआ है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आपका एक स्ट्रिंग है और फर्दर इस स्ट्रिंग के बाद क्या है कि यहाँ पे एक आपका एक मास भी इससे कनेक्टेड है, ठीक है। अब पॉइंट आपका यहाँ पे क्या है कि इसका मास दे रखा है दो केजी और ये जो स्ट्रिंग है इसका मास आपका दे रखा है छह केजी के बराबर। तो ध्यान दीजिएगा, इसके जो टॉप वाला जो पोर्शन है, ये जो टॉप वाला पोर्शन जिसको कहूं मैं, ये जो सॉरी सबसे जो बॉटम वाला पोर्शन है, यहाँ का अगर मैं टेंशन बोल देता हूँ, ये जो बॉटम वाला पोर्शन है यहाँ का टेंशन मैं टी वन कहता हूँ। तो इस टी वन का वैल्यू कितना होगा, तो ये जो टी वन होगा सिर्फ और सिर्फ इस टू के जी के कारण होगा, तो ये आपका हो जाएगा टू जी के बराबर। और ये जो सबसे ऊपर वाला जो पोर्शन है इसको यहाँ का टेंशन अगर मैं टी टू कह लूँ तो इस टी टू का वैल्यू कितना होगा, तो इसमें छह के जी और ऐड होगा और दो के जी पहले से था, तो ये आपका हो जाएगा एट जी के बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट अगर मैं बात करूंगा कि यहाँ से आपका क्या हो रहा है कि यहाँ से आपका वेव क्रिएट कर रहा है और आपका पहुंच कहाँ पे रहा है, तो यहाँ पे पहुंच जा रहा है। ध्यान दीजिएगा, आपका वेव जो क्रिएट हो रहा है तो उसका फ्रीक्वेंसी तो चेंज नहीं करेगा, वेव का थ्रू आउट फ्रीक्वेंसी तो वही रहेगा। तो हम लोगों ने रिलेशन पढ़ा है कि जो वेलोसिटी होता है वेव का वो आपका बराबर होता है एफ इंटू का लेमडा के, वी आपका स्पीड है और लेमडा आपका वेवलेंथ होगा। फ्रीक्वेंसी हमारा कांस्टेंट है तो we can say that कि, अ, आपका वेलोसिटी क्या है वेवलेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ से कहूँ कि, अ, पॉइंट आपका क्या होगा कि जो आपका यहाँ पे बॉटम का है और जो टॉप पे है, ठीक है, तो बॉटम का मैं स्पीड अगर मैं v1 कहूँ तो v1 upon lambda one जो हो जाएगा वो बराबर होगा टॉप का अगर मैं स्पीड अगर मैं v2 कहूँ तो v2 by lambda two के बराबर आएगा, ठीक है। और थोड़ा सा इसको एक्सपेंड करते हैं तो मैं लिख सकता हूँ v1 by v2 जो हमारा आ जाएगा वो आपका बराबर आएगा lambda one by lambda two के, ठीक है। क्योंकि थ्रू आउट आप जब वेव क्रिएट करते हो तो फ्रीक्वेंसी आपका थ्रू आउट जो सेम स्ट्रिंग है तो फ्रीक्वेंसी आपका चेंज तो करेगा नहीं, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ पे अगर बात करें तो वेलोसिटी के बारे में बात करते हैं। हम लोगों ने एक स्ट्रिंग में रिलेशन पढ़ रखा है वेलोसिटी का। वेलोसिटी का रिलेशन क्या होता है, तो आपका हो जाता है under root of T upon mu. यहाँ पे टी जो आपका होता है टेंशन होता है और mu mass per unit length होता है। तो आप यहाँ से वेलोसिटी कह सकते हो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया आपका अंडर रूट ऑफ टेंशन के, ठीक है। तो मैं यहाँ से क्या कहूंगा, v1 by v2 को मैं लिख सकता हूं under root of T one by T two ठीक है? T1 ध्यान दीजिएगा, बॉटम का टेंशन T2 आपका टॉप वाले पोजीशन का tension is equal to lambda one by lambda two. हमें लेमडा टू निकालना है, ठीक है? सेकंड वाले पॉइंट का आपका वैल्यू निकालना है, लेमडा टू का वैल्यू निकाल लेना है। तो लेमडा टू आपका यहाँ से क्या आ जाएगा, तो ये वैल्यू आपका आ जाएगा लेमडा वन और आपका साथ में आ जाएगा under root of T two by T one, ठीक है? अब लेमडा वन का जो वैल्यू दे रखा है बॉटम पे आपका कितना है, तो छह सेंटीमीटर का था, ठीक है? तो मैं यहाँ पे रख लूंगा लेमडा वन का वैल्यू सिक्स सेंटीमीटर, टी टू का मान कितना था हमारा, तो टी टू था आपका एट और टी वन था हमारा टू, तो ये आपका हो जाएगा एट जी बाई यहाँ पे हो जाएगा हमारा टू जी, तो ये जी से जी कैंसिल और ये आपका टू फोर सा एट हो गया, तो अंडर रूट ऑफ फोर कितना हो जाएगा, तो टू हो जाएगा, तो सिक्स इंटू का ट्वेल्व, सिक्स इंटू टू करेंगे तो आपका आ जाएगा ट्वेल्व सेंटीमीटर। और अगर मैं ऑप्शन से बात करूंगा तो आपका जो थर्ड नंबर का ऑप्शन है आपका करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE MAINS और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।